नमस्कार दोस्तों, shiksha career jobs की जॉब अलर्ट वीडियो में आप सबका स्वागत है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से जो है रिक्रूटमेंट है, परमानेंट ये पोस्ट है, ऑल इंडिया, आप चाहे किसी भी स्टेट से आप आवेदन कर सकते हैं। मेल फीमेल, महिला और पुरुष दोनों जो है आवेदन के पात्र जो है यहाँ पर है, मतलब दोनों आवेदन कर सकते हैं। सैलरी यहाँ पर कम से कम जो प्रारंभिक जो बेसिक वेतन है चवालीस हजार नौ सौ यानी कि पैंतालीस हजार जो है, प्लस जो भी भत्ते हैं वो यहाँ पर जो है दिए होंगे। योग्यता की बात करें, आपके पास कोई भी ग्रेजुएशन की डिग्री हो, आप चाहे किसी भी स्ट्रीम से हो, आर्ट साइंस या जो है कॉमर्स, तो आप आवेदन यहाँ पर कर सकते हैं। केवल ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। एज लिमिट, फीस क्या होगी, सिलेक्शन का प्रोसेस क्या होगा, साथ ही साथ संपूर्ण जो भी जानकारी है, परीक्षा केंद्र कौन कौन से रहने वाले हैं, जॉब लोकेशन क्या रहेगी, सब जानकारी जो है इस डिटेल्ड में जो है हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। चैनल पर पहली बार आए, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही वीडियो यहाँ पर आपको मिलती रहे। सो, ये जो वैकेंसी आई है आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये वैकेंसी आई है कर्मचारी राज्य बीमा निगम, E employee state insurance corporation, जो कि ministry of labour and employment government of India का जो है एक ये अंतर्गत आता है, श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के। तो government of India, central government की ये जॉब है। रिक्रूटमेंट सोशल सिक्योरिटी ऑफिसर या मैनेजर ग्रेड टू सुपरिटेंडेंट की आप जो है यहाँ पर वैकेंसी है। Social security officer, detail of vacancies की बात करें तो टोटल जो है यहाँ पर जो वैकेंसी है तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, टोटल जो वैकेंसी है यहाँ पर 93 जो है वैकेंसी है। ठीक है, कैटेगरी वाइज जो है बाइफर्केशन जो है आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये टोटल यहाँ पे रहेगा। अच्छा, यहाँ पे अगर बात करें सैलरी की, सबसे पहले जो पेमेंट है यहाँ पे आपको, आप यहाँ पर देख सकते हैं पे लेवल सेवन, यानी कि जिसमें आपका बेसिक सैलरी है चवालीस हजार नौ सौ प्रारंभिक जो भी भत्ते हैं वो यहाँ पर दिए जाएंगे एज पर सेंट्रल गवर्नमेंट के अनुसार, और ये जो है आपकी बेसिक एक लाख बयालीस हजार चार सौ तक जाएगी। इसेंशियल क्वालिफिकेशन यानी कि योग्यता की बात करें तो जो है यहाँ पर ग्रेजुएशन की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, एक ग्रेजु डिग्री ऑफ रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी, ठीक है। और प्रेफरेंस किसको दिया जाएगा, ठीक है, तो जो कॉमर्स, लॉ या मैनेजमेंट जो स्टूडेंट है उनको यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाएगा। वर्किंग नॉलेज, ठीक है, ये मैंडेटरी नहीं है, लेकिन जो है वर्किंग नॉलेज ऑफ कंप्यूटर आपकी जो है यहाँ पर जो है होनी चाहिए, जो ऑफिस सूट्स एंड डेटाबेस है उसकी। एंड साथ ही साथ जो है अगर डिजायरेबल है, यानी कि ये मैंडेटरी नहीं है, ये अनिवार्य नहीं है, तीन सालों का सर्विस इन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन और कॉर्पोरेशन, गवर्नमेंट ऑफ अंडरटेकिंग, ठीक है। नेशनलिटी जो है सिटीजनशिप, आप ये जो है कंडीशन आप देख सकते हैं। मैं यहाँ पे ये कहूँगा कि आप चाहे किसी भी स्टेट से हैं, ऑल इंडिया लेवल के कैंडिडेट्स यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। आयु सीमा की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे आयु सीमा जो है आपकी कम से कम 21 और अधिकतम 27 वर्ष जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट के रूप में, और आयु की गणना 12 अप्रैल 2022 को जो है यहाँ पर होगी। अपर एज लिमिट में यहाँ पे जो छूट प्रदान की जाती है सेंट्रल गवर्नमेंट के अनुसार, जैसे एस सी एस टी को 5 वर्ष का, ओबीसी को यहाँ पर 3 वर्ष की छूट प्रदान की जाएगी। और जो दिव्यांगजन है अनरिजर्व के लिए 10 साल की, ओबीसी के लिए 13 वर्ष, एस सी एस टी के लिए 15 वर्ष की जो है छूट यहाँ पर। एक्स सर्विसमैन की बात करें तो यहाँ पर एज पर कैटेगरी जो है यहाँ पर जो है छूट प्रदान की गई है। और ये कब, जितनी मिलिट्री सर्विस वो यहाँ पर देते हैं उसको जो है घटाकर जो है उनको यहाँ पर अनरिजर्व के लिए 3 साल, ओबीसी के लिए 6 साल, एस सी एस टी के लिए 8 वर्ष की छूट यहाँ पर प्रदान की गई है। जो E S I C employee government servant है, जिनकी 3 साल से जो है कम सैलरी जो यहाँ पे सर्विस है वो नहीं हुई है, तो यहाँ पे जो है उनको भी यहाँ पर छूट प्रदान की गई है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। सो, यहाँ पे अगर हम बात करें आवेदन कैसे करना है, आवेदन जो है आपको ऑनलाइन करना है। official website का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। 12 जो है ऑनलाइन अप टू 12 अप्रैल 2022 तक जो है आप यहाँ पर आवेदन कर पाएंगे। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कि इस प्रकार से फोटोग्राफ, थंब इंप्रेशन आपको यहाँ पर जो है अपलोड करना है, ठीक है। ये official website है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आवेदन फीस की बात करें तो दो सौ पचास रुपये है एस सी, एस टी और दिव्यांग जो डिपार्टमेंटल कैंडिडेट, फीमेल कैंडिडेट और एक्स सर्विसमैन, और अदर कैटेगरीज के लिए जनरल और ओबीसी के लिए यहाँ पे पाँच सौ रुपये है, ठीक है। बैंक चार्जेस जो है, ट्रांजेक्शन चार्जेस वो भी यहाँ पर लिया जाएगा। मोड ऑफ पेमेंट ऑनलाइन है। डॉक्यूमेंट स्कैनिंग एंड अपलोडिंग के लिए जो है यहाँ पर ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है यहाँ पर दी गई है। सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन जो है आपका यहाँ पे कौन कौन सा रहने वाला है। सो, यहाँ पे एग्जामिनेशन जो है वो online will be conducted online in venues given in the respective call letters. तो यहाँ पे जो है most probably all over India की jobs है, तो ऑल ओवर इंडिया में जो है इसके एग्जामिनेशन सेंटर जो है रहेंगे, बट इन्होंने यहाँ पे ओपन नहीं, खुला नहीं किया है, ठीक है। रिटन एग्जाम की अगर हम यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे जो है प्रारंभिक परीक्षा आपकी सबसे पहले होगी। प्रारंभिक परीक्षा में इंग्लिश, रीजनिंग एबिलिटी और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के जो है यहाँ पर प्रश्न पूछे जाएंगे। ये तो बिल्कुल बैंक की तरह लग रहा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। टोटल बीस बीस मिनट दी जाएंगी। हिंदी इंग्लिश में जो है ये जो है आपका रहेगा ऑब्जेक्टिव टाइप, हंड्रेड क्वेश्चन हंड्रेड अंक, ठीक है। इंग्लिश लैंग्वेज के लिए तीस, रीजनिंग एबिलिटी के लिए पैंतीस और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के पैंतीस अंक यहाँ पर रहेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो है जो फेज वन है यानी कि प्रारंभिक परीक्षा है, इस क्वालिफाइंग इन नेचर है, मार्क्स जो है वो फाइनल मेरिट में कैलकुलेट नहीं होंगे। लगभग दस गुने जो है यहाँ पर कैंडिडेट जो है वैकेंसी जितनी उनको मुख्य परीक्षा के लिए जो है यहाँ पर भेजा जाएगा, फेज टू मुख्य परीक्षा। और यहाँ पे जो है रीजनिंग एबिलिटी चालीस नंबर की, जनरल एक साठ नंबर की है, चालीस क्वेश्चन है। General economy financial insurance awareness चालीस अंक है, चालीस क्वेश्चन है। इंग्लिश लैंग्वेज तीस तीस क्वेश्चन है, चालीस अंक है। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड चालीस क्वेश्चन है, साठ अंक है। टोटल टू हंड्रेड मार्क्स है, एक सौ पचास क्वेश्चन है, दो घंटे का समय मिलेगा, ठीक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में, ठीक है। तो इन जो मुख्य परीक्षा के जो अंक है वो यहाँ पर फाइनल मेरिट के लिए जो है यहाँ पर जो है कैलकुलेट किए जाएंगे और पांच गुने लगभग कैंडिडेट मुख्य परीक्षा में जो है सफल घोषित किए जाएंगे। उसके बाद फेज थ्री में computer skill test and description test होगा, जिसमें दो पावर पॉइंट स्लाइड्स आपको यहाँ पर रेडी करनी पड़ेगी, दस अंकों का होगा। Typing matter on M S Word with formatting two twenty marks होगा एंड साथ ही preparation of table on M S Excel, ठीक है, विद यूज ऑफ फॉर्मूला। तो यहाँ पे टोटल ये पचास अंक जो है रखे गए हैं। डिस्क्रिप्टिव पेपर में English language, letter writing and essay जो है यहाँ पर दो क्वेश्चंस होंगे, अधिकतम अंक पचास, तीस मिनट आपको मिलेंगे, इंग्लिश में आपको यहाँ पर लिखना होगा, ठीक है। क्वालिफाइंग मार्क्स आप यहाँ पे जो है देख सकते हैं।
तो ये जो है आपका यहाँ पे जो है डिटेल्ड जो है आपका यहाँ पर रहने वाला है। अच्छा, यहाँ पे जो है गाइडलाइंस भी जो है कुछ दी गई है, यहाँ पे जो है आप गाइडलाइंस पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो official website का जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और यहाँ पे जो है आप 12 जो अप्रैल 2022 तक जो है आवेदन आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो I hope ये जो है वीडियो जो है 12 मार्च से 12 अप्रैल 2022 तक ऑनलाइन लिंक अवेलेबल रहेगा, ठीक है। आवेदन आप करिए। I hope ये वीडियो जो है आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और ऐसी ही वीडियो पाने के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो को लाइक जरूर करें क्योंकि आपका लाइक और शेयर करना ही हमारी मेहनत का फल होता है। चलिए thank you.